IPL 2023 में चन्ने की जीत के बाद खुशी से जूम उठे विकी कॉशल और सारा अली खान वीडियो हो रहा है इंटरनेट पर वाइरल जैसे देख कर फैंस भी हो गए हैं क्रेसी वल्क बॉलिवुड के जानी मानी आक्टरस सारा अली खान और अक्टर विकी कॉशल इन दनों अपनी फिल्म जरा हटके जरा बचके के प्रोमोशन में लगे हुए हैं जैसे जैसे फिल्म की रिलीस डेट पास आ रही है वैसे वैसे दोनों स्टार्स फिल्म को हिट करवाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं इसी बीच कल यानी के 29 माई को सारा अली खान और विकी कॉशल आईपेलट परी 23 का फाइनल मैच देखने पहुच थे इस मैच के बात करें तो ये चन्नाई सूपर किंग्स और गुजरात टाइडन्स के बीच खेला गया वैसे तो ये पैच 28 माई को होना था लेकिन बारश के कारण मैच को आगे बढ़ाया गया इस मैच का रिजर्ट सामने आ गया है और जिसके बात सारा अली खान और विकी कॉशल का एक विडियो खूब वाइरल हो रहा है विकी कॉशल और सारा अली खान अपने फिल्म जरा हटके जरा बचके के प्रोमोशन के लिए IPL 2023 का फाइनल मैच देखने पौचे थे जो चन्नाई सूपर किंग्स और गुजरार ताइटिन्स के बीच खेला गया था कल यानी 29 में को हुए इस मैच का रिजर्ट बारश के कारण काफी लेट आया लेकिन सारा अली खान और विकी कौशल पूरा मैच देख कर ही वहाँ से हटे इस मैच में सारा अली खान और विकी कौशल के इस मैच से कई वीडियोस जम कर वाइल हुए लेकिन चन्नाई सूपर किंग्स की जीत के बाद जो वीडियो सामने आया उसमें सारा अली खान और विकी कौशल खुशी से जूमते दिखाई दिये जानकाली के लिए बता दे कि विकी कौशल और सारा अली खान धोनी की टीम चन्ने सूपर केंग्स को सपोर्ट करते हुए दिखाई दिये थे विकी कौशल और सारा अली खान की लीड रोल वाली फिल्म जरा हटके जरा बचके दो जूल 2023 को रिलीज होने वाली है इस फिल्म का फैंस काफी लंबे से हम ऐसे इंतिजार कर रहे हैं और विकी कौशल और सारा अली खान के IPL 2023 के final map से सामने आए वीडियो को लेकर वाल आपकी क्या है राए? Do let us know in the comment section.